Hello students, myself CS Preeti Singh and बच्चों आज जो मैं आपको गाइड करने जा रही हूँ वो क्या है वो ज़रा थोड़ा सा समझते हैं। एक्चुअली मैं आज आपको बताने जा रही हूँ कि जब आपके सीएस के एग्जाम्स होते हैं तो सीएस एग्जाम से आठ दिन पहले आपको कैसे पढ़ना है। It means before eight days आपको कैसे पढ़ाई करनी है वो सारा आज हम डिस्कशन करेंगे। और अगर आपने इसको फॉलो किया और इस पैटर्न को आपने पूरा कंप्लीट कर लिया तो ये आपको बहुत अच्छा सहयोग देगा आपके एग्जाम पास करने में। मैं आपके साथ इसलिए कनेक्ट हूँ, इसलिए आपको ये टिप्स दे रही हूँ क्योंकि मेरे पास वो एक्सपीरियंस है जो आप करने जा रहे हो। मैंने इतने सारे बच्चों को सीएस बनते हुए देखा है, मैंने खुद अपना सीएस जब क्वालिफाई किया तो कुछ ऐसी बात बताने जा रही हूँ मैं आपको जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम से आठ दिन पहले बिल्कुल ऐसे ही करना चाहिए। बच्चों सुनिए मैं क्या बताने जा रही हूँ, इस वीडियो को पूरा जरूर देखना, नहीं तो आपको एक बहुत लैक ऑफ गाइडेंस आप हो जाओगे और आपको समझ नहीं आएगा कैसे करना है। एक्चुअली सीएस कोर्स की प्रॉब्लम समझिए। देखो सीएस कोर्स में एक प्रॉब्लम है कि सीएस कोर्स में एक सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि इसमें बैक टू बैक एग्जाम्स होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? बैक टू बैक एग्जाम होते हैं और एग्जाम के बीच में ऑफ नहीं मिलता अगर आप बोथ ग्रुप दे रहे हो। और ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बोथ ग्रुप देते हैं, सिंगल ग्रुप देते हैं, तो यहाँ पे छुट्टी ना के बराबर होती है और छुट्टी ना के बराबर होती है तो सिलेबस इतना ज़्यादा है सीएस में वो रिवाइज नहीं होता। और अगर आपने एग्जाम से पहले कितना भी डीप में पढ़ा है, आपने कितनी भी पढ़ाई करी है, आपने कितने भी अच्छे से पढ़ा है, सब बेकार हो जाता है अगर एग्जाम से पहले उसे रिवाइज ना करें। ये ध्यान रखना बात। तो अब यहाँ पे मुद्दा नंबर एक है कि एग्जाम में टाइम कम है, जो आपका एग्जाम पेपर है उसमें जो छुट्टियाँ होती हैं वो कम है, और दूसरी बात सिलेबस ज़्यादा है। तो दोनों ही प्रॉब्लम को समझते हुए मैंने इसका एक सॉल्यूशन निकाला और बड़े आराम से सॉल्यूशन को समझो कि अगर अप्रॉक्सीमेटली एक एग्जाम से दूसरे एग्जाम के बीच में एक दिन की भी छुट्टी नहीं होती तो एक पेपर में एक चैप्टर को लगभग पंद्रह मिनट का समय मिलता है। ओनली फिफ्टीन मिनट्स, आप हिसाब जोड़ लेना, लगभग एक चैप्टर को रिवाइज करने के लिए पंद्रह ही मिनट बचती हैं। आप जोड़ के देख लेना, हिसाब लगा लेना प्रैक्टिकली। आज पेपर दे के आए और कल आपका एग्जाम है तो आपको एक चैप्टर के लिए लगभग पंद्रह मिनट मिलेंगे। अब ये बात तो आपको आज इसलिए पता चल गई क्योंकि मैंने सारी कैलकुलेशन लगा रखी है, मैं एक फैकल्टी हूँ, इतने टाइम से पढ़ा रही हूँ, एक इतना बड़ा ह्यूज एक्सपीरियंस मेरे पास है उसके बेसिस पे। लेकिन मैं चाहती हूँ कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो इस सच्चाई को समझें और एग्जाम से आठ दिन पहले बिल्कुल ऐसे ही पढ़ें जैसे मैं आपको बता रही हूँ, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब होता क्या है, जैसे मान के चलिए आज कोई बच्चा कंपनी लॉ का पेपर दे के आया और कल उसे सेटिंग अप ऑफ बिजनेस का पेपर देना है और उसके अंदर तेईस चैप्टर हैं, तो उसको कुछ समझ ही नहीं आएगा। जैसे वो आज एग्जाम दे के आया तो दो बजे तक तो वो अपने घर पहुंचेगा, तीन बजे तक वो सेटल होगा, चार पाँच बज जाएंगे उसे, क्योंकि वो पहले दिन की बहुत थकान होती है, और अगले दिन सुबह नौ बजे से पेपर होता है और सात बजे आपको घर से रेडी होके निकल जाना है, सात साढ़े सात आठ लगभग, इससे लेट तो कोई नहीं जाता। अब अगर आप इफेक्टिवली टाइम देखो आप इफेक्टिवली टाइम देखो तो लगभग बारह चौदह घंटे रहते हैं, जिसमें से अगर आपने सात घंटे की नींद नहीं ली, छः सात आठ घंटे की नींद आपने नहीं ली, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप आगे अगले एग्जाम में अच्छा नहीं कर सकते। तो सात से बारह घंटे में से लगभग आठ घंटे, सात घंटे, छः घंटे तो सोओगे, इससे कम तो कोई मतलब ही नहीं बनता, क्योंकि आज शाम को छः सात बजे, पाँच छः बजे के बाद आप पढ़ना स्टार्ट करोगे और कल सुबह छः सात बजे तक ही आप पढ़ सकते हो, जिसमें आपको मतलब शाम को छः बजे से लेके अगले दिन अगर लगभग छः बजे का टाइम लो, अगले दिन सात बजे तक का आपके पास टाइम है बस, और छः बजे से शाम की छः बजे से अगले दिन सात बजे तक का टाइम है, तो ये लगभग आपके पास थर्टीन आवर्स होते हैं, ठीक है। तेरह चौदह घंटे, बारह तेरह घंटे लगभग बता रही हूँ मैं, ये नहीं कह रही कि बिल्कुल टू द पॉइंट यही है, बारह तेरह घंटे और तेईस एक्ट एक सब्जेक्ट में लगभग है, तेईस चैप्टर एक सब्जेक्ट में लगभग है। तो ऐसी स्ट्रैटेजी, और जो इस स्ट्रैटेजी को समझ गया, ये ध्यान रखना मेरी बात, जिसने ये प्लानिंग कर ली वो सीएस बन गया, और जिसने प्लानिंग नहीं करी वो फेल हो गया। ये ध्यान रखने वाली बात है। सीएस बनना बड़ी बात नहीं है, लेकिन सीएस बनने के लिए स्ट्रैटेजी पता होना, सही तरीका पढ़ाई का पता होना बहुत जरूरी है। अब मैं जो आपको समझाने जा रही हूँ जरा सुनो। मान के चलिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, first of July, first of June से आपके एग्जाम स्टार्ट है, पहली जून से आपका पेपर शुरू है, एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, और दस जून को आपका एग्जाम फिनिश हो जाएगा। एक एग्जाम्पल मैंने लिया, सपोज आपका दस तारीख को पेपर खत्म है। हम एक यहाँ पे एक तरीका लेके चलते हैं कि चौबीस तारीख से आपको कैसे पढ़ाई करनी है, किस तरीके से पढ़ाई करनी है। अब दो तरीके के बच्चे नजर आएंगे, एक बच्चे ऐसे होंगे जो एक ग्रुप देंगे, मतलब सिंगल वन ग्रुप वाले हैं, और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बोथ ग्रुप देंगे, बोथ वाले हैं। दोनों ही सुन लो, दोनों ही सुन लो। अगर आप एक ग्रुप देते हो, अगर आप एक ग्रुप देते हो तो आपको एक सब्जेक्ट को दो दिन देने हैं और दो दिन के अंदर हंड्रेड परसेंट रिवाइज करना है, ठीक है। अगर आप बोथ ग्रुप वाले बच्चे हो तो आपको एक सब्जेक्ट को सिर्फ एक दिन देना है, जितना भी हो जाता है, लगभग ऐसा रिजल्ट रहा है कि सत्तर परसेंट तो ज्यादातर बच्चे रिवाइज कर लेते हैं। जो बचा हुआ तीस परसेंट है वो जिस दिन पेपर होता है उससे एक दिन पहले, जैसे नेक्स्ट डे एग्जाम है तो पहले तीस परसेंट पढ़ा जाता है, फिर जो आपने रिवाइज कर रखा है वो पढ़ा जाता है। और इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं मॉक ड्रिल करना। क्या बोलते हैं इसे जरा बताना, ये होता है मॉक ड्रिल। तो ये आठ दिन जो है आपके मॉक ड्रिल के होते हैं। मॉक ड्रिल का मतलब ये होता है आपको एज्यूम करके चलना है कि कल मेरा एग्जाम है और आज ही मुझे आज के आज के दिन में यहाँ पे सारा रिवीजन करना है। और एग्जाम का रिवीजन कुछ इस तरीके से करना है कि जो आपका लास्ट पेपर है वो पहले पढ़ना है, जो आपका लास्ट एग्जाम है वो पहले पढ़ना है, पहले एक दिन या दो दिन एज द केस में भी, then second last, then this, then this, then this, करते करते आपका जो पहला पेपर है वो आपको यहाँ पढ़ना है, ऑटोमेटिक आ जाएगा वो। अच्छा, इस मॉक ड्रिल का आप ये समझिए इसका फायदा क्या होगा। इसका सबसे बड़ा फायदा होगा जो प्रेशर आपको एग्जाम में लेना था वो आपने पहले ही ले लिया, तो जब आप एग्जाम में ये रिवाइज करोगे तो आपके दिमाग पे उतना हेडेक नहीं आएगा, उतना स्ट्रेस नहीं आएगा, उतना बर्डन नहीं आएगा जितना आप मॉक ड्रिल से पहले आता, क्योंकि आप एक ऑलरेडी ऐसा बर्डन लेके फील कर चुके हो तो आपको वहां दिक्कत नहीं होगी। दूसरी बात, आपके ऊपर जो प्रेशर रहेगा उसकी वजह से आपका पूरा सब्जेक्ट रिवाइज हो जाएगा। तीसरी बात, तीसरी बात सुनिए ध्यान से, तीसरी बात ये होगी कि आपके जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत अच्छा हो जाएगा और आपका सारा रिवाइज हो जाएगा। तो मैं आपको यही कहना चाह रही हूँ कि आप ये मॉक ड्रिल जरूर फॉलो करें। एग्जाम से आठ दिन पहले की स्ट्रेटजी यही होनी चाहिए। कुछ भी नया, कोई भी नया कॉन्सेप्ट, कोई भी नई चीज आपको अब नहीं पढ़नी, बिल्कुल समय नहीं है, परेशान हो जाओगे। जो आता है कंफर्टेबल उसे ही रिवाइज करो, अपने आप को मोटिवेट रखो, अपने आप को मोटिवेट करते रहो, अपने आप को कॉन्फिडेंस में रखो, अपने आप को ये मत सोचो मुझसे नहीं होगा। अंतिम अंतिम दिन तक आपको तैयार रखना है, आपको एग्जाम देने हैं, क्योंकि अगर आपने कॉन्सेप्ट फॉलो करा तो इसके रिजल्ट ऑसम होते हैं और एक रिजल्ट आपके सामने है और बहुत सारे रिजल्ट आपके मार्केट में मैंने देखे हैं, इंडस्ट्री में मैंने देखे हैं बच्चों को सीएस बनते हुए। तो आप ये मॉक ड्रिल <clears throat> जरूर फॉलो करें। और अगर आपको मेरा ये कॉन्सेप्ट पसंद आया, आपको लगा नहीं मैम आपकी बात में बहुत दम है, तो इस वीडियो को उतनी दम से लाइक करो ताकि और बच्चों तक पहुंच सके <clears throat> और मुझे भी एक मोटिवेशन फील हो कि बच्चों को मेरी चीज़ें पसंद आ रही है, ताकि मैं और जुनून के साथ आपकी नई प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन लेके आऊँ। तब तक के लिए टाटा और bye bye, thank you, have a nice day.